Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. This is Seema और आपका मेरे इस छोटे से व्लॉग में स्वागत है। और मैं आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये व्लॉग, जिसमें मैं शेयर करने वाली हूँ अपना पूरा डे, जो जिसमें मैं बताने वाली हूँ आज कि मैंने स्टडी किया है कि अदर वर्क। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कर रही हूँ, ये फर्स्ट स्लॉट बोल सकते हैं, जिसमें मैंने करंट अफेयर को उठाया है। और इसमें ये करंट अफेयर के आप देख सकते हैं, ये मैंने प्रिंट आउट इसका निकलवाया है सिर्फ इंडेक्स का। अभी तक के जैन से लेकर अभी तक के जितने भी मंथली मैगजीन मैं विज़न को फॉलो करती हूँ, तो मैंने उन सब के जो इंडेक्स होते हैं उसे निकाल लिया है, ताकि जब मैं स्टैटिक पढ़ूँ तो इन टॉपिक को ध्यान में रखूँ, क्योंकि सॉफ्ट कॉपी में होने पर उसे बार बार खोलना थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम होती है। तो फिर मैं उसे छोड़कर मैंने कहा कि इसे प्रिंट आउट निकाल लिया जाए और जब स्टैटिक पढ़े तो ये टॉपिक ध्यान में रहे। तो यहाँ पे मैं इन सबको सेपरेट कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे मंथली मैगज़ीन के साथ साथ मैंने पीटी और मेंस 365 जो अभी 22 का है मैंने उसे भी निकलवा लिया है। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा चेक कर रही हूँ कि जो हमारा मंथली मैगज़ीन है और उसमें कोई टॉपिक सेम ना हो। तो ये करने के बाद मैंने यहाँ पे किया है ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट के बाद फिर स्टार्ट करते हैं अपना सेकंड स्लॉट और देखते हैं कि उसमें क्या-क्या चीज़ें होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ब्रेकफास्ट करने के बाद फिर जब मैं ऊपर आई तो मुझे मेरा टेबल बहुत ज़्यादा मैसी लग रहा था, तो मैंने कहा कि चलो आज इसे ही ठीक किया जाए। तो यहाँ पे फिर मैंने स्टार्ट कर दिया अपनी सफाई। यहाँ पे थोड़ी सी चीज़ें चेंजेस करेंगे, बहुत ज़्यादा हो गई है और पढ़ने के लिए बहुत सारा स्पेस भी चाहिए होता है। तो आप देख सकते हैं इस टेबल में कितना कम है, तो फिर इसे कम किया जाए। तो चलिए सफाई करते हैं। और सफाई करते करते मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि इससे पहले मैंने यूपीएससी की बहुत सारी बुक्स, बहुत सारी नहीं, जो भी इम्पॉर्टेंट और स्टैंडर्ड बुक्स है, मैंने उन सब का रिव्यू किया है। अगर आपको उसकी नीड हो तो आप मेरे चैनल पे जा सकते हैं। मैंने वहाँ पे जितने भी स्टैंडर्ड बुक्स हो उन सब का रिव्यू बहुत अच्छे से किया है और विद सिलेबस किया है कि आपको उसमें सारे सिलेबस पता चल जाए कि ये बुक से हमारा आता है या नहीं। वैसे तो स्टैंडर्ड बुक सब बोलते हैं पढ़ने के लिए, तो मैंने उनका ही किया है। और जो मुझे ऐसा लगा कि मुझे खुद से करना है तो मैंने उन बुक का भी रिव्यू किया है और विथ सिलेबस आपको वहाँ पे दिखाया है कि वो टॉपिक उस पर है या नहीं। मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हो या फिर हमारा सिलेबस हो या फिर बुक हो, सबका रिव्यू किया है। अगर आपको नीड हो तो आप मेरे चैनल पे जा सकते हैं और उसे देख सकते हैं, क्योंकि बुक लेने में थोड़ा सा प्रॉब्लम तो होता है कि कौन सी बुक अच्छी रहेगी, क्योंकि एक बार बुक लेने के बाद फिर हम उसे ही फॉलो करते हैं और उसे ही रिवीजन करना रहता है, तो फिर बार बार बुक चेंज करना ठीक नहीं रहता है। इसलिए आप जो भी बुक ले रहे हैं पहले उसके रिव्यू देख लें, किसी की भी रिव्यू आप देख सकते हैं दो चार, उसके बाद फिर डिसाइड करें कि ये बुक आपको लॉन्ग टाइम तक काम आएगा या नहीं, क्योंकि एक बार लेने के बाद फिर आप उसे ही कंटिन्यू करें तो अच्छा है।
तो यहाँ पे मैंने ऊपर वाले टेबल की कर ली थी सफाई। अब मैं जो मेरा एक और टेबल है वहाँ पे नीचे मैं जो लेकर बैठती हूँ तो वहाँ पे भी मैंने किया सफाई। तो पहले सोचा कि मैं इसे शूट ना करूँ, फिर बोले ठीक है ये भी एक पार्ट है, इसे भी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले इसे क्लीन किया। क्लीन करने के बाद फिर यहाँ पे मैं सोच में पड़ गई थी कि इससे मैं इस तरह से खाली रहने दूँ बहुत सारे स्पेस के लिए, या फिर जो बुक्स है जो मुझे पढ़नी होती है उसे मैं यहाँ पे रखूँ। तो थोड़ा सा पाँच मिनट डिसाइड करने के बाद फिर मैंने यहाँ पे इन सारे बुक्स वगैरह को हटा दिया, क्योंकि बहुत सारे स्पेस चाहिए रहता है। जैसे आप अगर जियोग्राफी पढ़ रहे हैं तो उसमें आपकी स्टैंडअप बुक हो जाती है, नोट्स हो जाती है, फिर जो आपके पीडीएफ फाइल में है वो चीज़ें हो जाती है और मैप वगैरह हो जाता है, तो बहुत ज़्यादा जगह चाहिए रहता है। तो फिर फाइनली मैंने इसे पूरा खाली कर दिया और जो सब्जेक्ट मुझे पढ़ना था मैंने सिर्फ वही रखा। और फिर मैंने यहाँ पर लंच किया और फिर से लग गई अपने थर्ड स्लॉट पर। यहाँ पे मैं वही काम करूँगी जो मैं सुबह कर रही थी, करंट अफेयर, और कुछ चीज़ें इसमें पीडीएफ फाइल में है जिसे मुझे डाउनलोड करना है और अपने बुक से उसे चेक करना है कि जो मैं स्टैंडर्ड बुक पढ़ रही हूँ और जो सर दे रहे हैं उसमें टॉपिक सेम हो। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले करंट अफेयर के कुछ टॉपिक्स देखे और उसे उससे मिलाया। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे खुद से ही सारे जितने भी पीडीएफ थे सबको डाउनलोड किया और उन सबको एक बार चेक किया, क्योंकि मैंने बुक में इंडेक्स तो सबको याद ही रहता है कि क्या क्या चीज़ें हैं। तो मैंने जल्दी जल्दी सारे सब्जेक्ट्स के जितने भी थे मैंने उन्हें चेक किया, क्योंकि सॉफ्ट कॉपी में पढ़ना थोड़ा सा मुझे लेंदी लगता है, इसलिए मैं सोचती हूँ कि जो बुक से पढ़ पढ़ लिया जाए तो वो बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे मैंने चेक करने के बाद ये स्लॉट भी मेरा सिर्फ इसी में चला गया, बहुत टाइम इसमें भी लग गया क्योंकि बहुत सारे सब्जेक्ट्स थे जो मैंने बहुत टाइम से इसे देखा नहीं था। अब मैंने उन सबको चेक कर लिया है और चेक करने के बाद फिर यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और फिर सबसे लास्ट का स्लॉट बोल सकते हैं उसे स्टार्ट करेंगे। इसके बाद फिर मैं यहाँ पे लेकर बैठ गई हूँ अपना फोर्थ स्लॉट, जिसमें मैंने ट्वेंटी थ्री का जो प्री का पेपर है उसे मैंने सोचा कि एक बार इसे देख लिया जाए, क्योंकि सबने कहा है कि इस बार का जो प्री था वो बहुत ही ज़्यादा टफ था। तो मैंने सोचा कि सिर्फ क्वेश्चंस को एक बार मैं पढ़ लेती हूँ कि वो मतलब मैं मुझे समझ आ रही है चीज़ें या नहीं, और टॉपिक भी ध्यान में रहेगा अगर मैं कोई भी सब्जेक्ट अभी स्टार्ट कर रही हूँ। तो मैंने सोचा कि पूरा ही पढ़ लिया जाए, इससे ध्यान में भी आ जाएगा कि किससे इस बार क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं और किससे नहीं पूछे गए हैं, और थोड़ा सा पैटर्न भी चेंज था। तो ये सब चीज़ें मैंने यहाँ पे किया और ये मेरा लास्ट स्लॉट था जिसमें मैंने सब कुछ यहाँ पे कर लिया। आज मेरा ये पूरा दिन ऐसा ही गया है जिसमें मैंने कुछ भी लर्न करने वाली चीज़ नहीं की है, सारी चीज़ें मेरी यही यहाँ पे ऐसे ही गई है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में। आपको मेरा ये व्लॉग कैसा लगा आप मुझे बता सकते हैं, और अगर चैनल पे नहीं है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो पढ़ते रहिए, खुश रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Good night everyone.